इस बात में कोई दोराए नहीं है कि हीना खान की पॉपलारिटी के पीछे ओंस्क्रीन अफ़तार ही नहीं बल्कि ओफ स्क्रीन लुक्स भी काफी जादा कारगर रहा है जिससे स्टाइलिस्ट बनाने के लिए आक्ट्रस ने कोई कसर नहीं छोड़ी है आपको बता दे हीना ना के वल फैशन इजी टू फॉलो है बल्कि इंडियन आउटफिट्स का भी कालेक्शन रखती हैं जिससे नजर हटाना वा कई हर किसी के लिए मुश्किल हो जाता है लेकिन अफसोस की बात तो यह है कि धेश सारा एक्सपोजर होने के बाद भी हीना खान के कुछ कपड़ ऐसे हैं जोनके ओवर और स्टाइल स्टेट्मेंट पर एकदम पानी फिर देते हैं फिटनेस स्टाइल और सेक्स अपील को मैंटेन करने के चक्कर में हीना यह भूल जाती है कि जिसे पहन वह वावाही बटोरने में लगी है असल में वह उन पर बिलकुल अच्छा नहीं लग रह ऐसा ही कुछ हमें देखने को तब मला जब हीना खान के स्टाइलिश अफ्तार को लोगों ने सीधे रिचिक लिस्ट में डाल दिया दरसल हीना को हच से जादा फैशनेवल होना उस समय भारी पढ़ गया जब एक्ट्रिस अपनी सीरिया का सोटी जिंदगी में कौमा लिका का रोल ने भा रही थी जिहां उस समय वो मुंबई वापस लौट रही थी अपने रनवे लुक के लिए हीना खान ने भी टाउन की हसेनाओं की तरह बोल्ट स्टाइल से बिलकुल उलट बेहत कमफर्टेबल क्लोट्स को चुना था जो देखने में एक्टब वीर्ड लग रहा अपने लुक को कंप्लीट करने के लिए हीना खान ने थ्री पीस सेट्स को चुना था जिसमें वाइट टॉप के साथ डेनिम जैकेट और एक स्कॉट शामल थी आपको बता दे कि हीना का टॉप पूरी तरह से कॉटन फाबरिक में बना था जो राउंड नेक लाइन में होने के साथ साथ कोल्ड शोल्डर पैटन में था आपको बता दे कि टीशिट पर स्लोगन प्रिंट था जिसे उन्होंने काट आउट स्लीवस वाली क्रॉप डेनिम जैकेट के साथ टीम अप किया था यहीं नहीं अपने लुक में स्टाइल एलेमेंट एड़ करने के लिए हीना न एसी मेट्रिकल पैटन वाली प्रिंट ऑन प्रिंट स्कूर्ट डाली थी जिसे पिंक और वाइट मिक्स्ट एंड माच कलर में डिजाइन किया गया था बले ही हीना खान का यह स्कूर्ट सेट ब्रांडड हो लेकिन लोगों को यह बिलकुल भी पसंद नहीं आया आपको बता दे की तरह तरह के कमेंट्स उनके इस ड्रेस पर आए थे जहां कुछ यूजर्स ने उनकी ओवर और ड्रेस को बखवास बता तो किसी ने कहा कि क्या सोच कर ऐसे कपड़े पहने यहीं नहीं एक यूजर ने तो उन्हें कहा कि काटून लग रही हो तो वहीं एक और यूजर ह उन्होंने लिखा कि तुम करीना को कॉपी क्यू करती हो मेशा एक ने कहा कि बच्ची के कपड़े पहन लिये हैं क्या तो लगातार ही ट्रोलिंग का शिकार हो गई है ना खान आपको इस पर क्या कहना है कमेंट बॉक्स में बताएए जोड़े रही हमारे साथ नेक्स नाइन लाइस सुर्पिकरपो